एक क्वेश्चन बहुत दिनों से आ रहा है कि भैया Java fullstack करूँ या फिर MERN stack करूँ, आप कुछ बताते हो, कोई और भैया दीदी कुछ और बता रहे हैं, ये मेरे सीनियर हैं इस कंपनी में, ये कुछ और बता रहे हैं। तो आज आपको बताने वाला हूँ Java full stack versus MERN stack, दोनों में से क्या चूज करना चाहिए। वंस एंड फॉर ऑल आज की इस पूरी डिबेट के अंदर खत्म कर देंगे इसको, ठीक है, पूरा का पूरा मसला ही खत्म कर देंगे कि कहाँ पर किसको क्या करना चाहिए मार्केट के हिसाब से, कि क्या चल रहा है इंडस्ट्री के अंदर इस टाइम पर, ठीक है। तो एकदम रियलिटी बताऊंगा, आप चाहो तो वेरीफाई करा सकते हो इस वीडियो को। आपका कोई सीनियर हो, कोई बढ़िया बंदा कोई कंपनी में काम कर रहा हो, उसको आप ये वीडियो दिखा देना। एक एक चीज़ वो है जो एक्चुअली मार्केट में रियलिटी चल रही है, ठीक है। तो जरा बात करते हैं Java full stack versus MERN stack. Video थोड़ी लंबी होने वाली है, इसलिए अभी के अभी जाओ लाइक कर दो इस वीडियो को, पूरा का पूरा देखना, तभी सच्चाई सामने आपके क्लियर होने वाली है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, दो टाइप की कंपनीज होती हैं। एक होती है बड़ी कंपनीज जो पूरे इंडिया में काम कर रही है या फिर पूरे वर्ल्ड में काम कर रही है, एमएनसीज कहते हैं, मल्टी नेशनल कंपनीज। वहीं पे कुछ होते हैं स्टार्टअप्स। स्टार्टअप्स आपके पिछले 10-12 साल में बहुत ज़्यादा स्टार्टअप्स आज की डेट में बने हैं। हर एक छोटी से बड़ी सर्विस निकालनी है तो उसका एक स्टार्टअप आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इनके अपने अपने टेक स्टैक्स होते हैं, अलग अलग कंपनी से अलग अलग रिक्वायरमेंट्स हैं। अब जैसे बड़ी कंपनी है, इसके पास बहुत सारे यूजर बेस आ चुका है, ठीक है। इसने छोटी छोटी कंपनीज को भी खाया है, इसके पास ऑलरेडी ये 40-50 साल से वेल स्टैब्लिश्ड है, तो इसका इसकी रिक्वायरमेंट अलग है टेक से। ये चाहता है कि एक रेजिलियंट हमारा टेक बने, रोबस्ट बने, स्केलेबल बने, सो that बार बार चीज़ें चेंज ना करनी पड़े और चीज़ें फटे ना। वहीं पर जो स्टार्टअप्स होते हैं उनकी नीड्स अलग होती हैं। स्टार्टअप्स को अभी यूजर्स एक्वायर करने हैं, अगले साल उनको डबल यूजर करने हैं, अगले साल उनको 10 गुना यूजर बढ़ाने हैं, तो उनकी नीड अलग है। They want to break things and move fast. वहां पे चीज़ें जल्दी जल्दी काम करती हैं। आज फीचर बनाया, 10 दिन बाद हटा दिया, हटाओ इसको, अगला फीचर लेके आओ। तो वहां पर टेक स्टैक अलग चाहिए होता है, वहां पर रिक्वायरमेंट अलग होती है। तो इसी तरीके से आपके दो टाइप के टेक स्टैक बन जाते हैं। तो Java fullstack को एमएनसीज यूज कर रही होती हैं ज़्यादातर कंपनीज, मतलब जितनी भी बड़ी टेक कंपनीज आप देखोगे, या तो बैकएंड में उनका java होता है या डॉट नेट होता है, ठीक है। Java fullstack लेकिन तब भी बहुत ज़्यादा कंपनीज प्रेफर करती हैं, बहुत दिनों से वो काम करते आ रही हैं उसके ऊपर। वहीं पर जो आपके स्टार्टअप्स होते हैं वो यूज़ करते हैं MERN stack का। MERN का मतलब होता है मोंगोडीबी, एक्सप्रेस, रिएक्ट और नोड जेएस। और इसके अंदर आपको जावास्क्रिप्ट का एक बहुत बढ़िया इन्वायरमेंट देखने को मिलता है, जिसके थ्रू सिर्फ एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर आप मल्टीपल चीज़ें कर पाते हो। तो एक एक बंदा कंपनी के अंदर मल्टीपल चीज़ें कर पाता है, एक ही बंदा बैकएंड भी कर पा रहा है, फ्रंट एंड भी कर पा रहा है, एक ही बंदा बहुत सारे सिस्टम्स को हैंडल कर पा रहा है। और यही स्टार्टअप चाहते भी हैं, वो चाहते हैं कम से कम इंजीनियर्स हायर करना और ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी से मूव करना, ठीक है, जल्दी से तेज़ी से मूव करना। तो वो पूरा का पूरा टेक स्टैक जो java के अंदर मिलता है वो सेटअप नहीं करते हैं, वो जल्दी से मूव करते हैं and they use this kind of tech stack for that, MERN stack ज़्यादा यूज़ करते हैं। लेकिन आज की इस कंपैरिजन के अंदर, इस पूरी वीडियो के अंदर जो डिबेट होने वाली है उसके अंदर हम बात करेंगे बैकएंड टेक्नोलॉजीज के बारे में। तो यहाँ पर देखो मैंने कुछ चीज़ें तो कॉमन कर दिया दोनों में, जैसे कि जो डेटाबेस होता है, ये डेटाबेस पोस्टग्रेस या फिर आपका रेडिस हो गया या फिर माईसीक्वल हो गया या फिर मोंगोडीबी हो गया, ये तो दोनों ही टेक स्टैक यूज़ कर सकते हैं। वहीं पर जो फ्रंट एंड टेक्नोलॉजी होती है वो भी दोनों ही यूज़ कर सकते हैं। आपके Java fullstack के अंदर भी रिएक्ट यूज़ करते हैं हम या फिर एंगुलर यूज़ करते हैं। और उसके बाद आपकी जो डिप्लॉयमेंट होती है ये भी अगेन दोनों में कॉमन है। आपकी माइक्रो सर्विसेज इसके अंदर भी बन जाती है, नोड जेएस के अंदर भी, और मोस्ट ऑफ द कंपनीज आपकी java के अंदर बना रही होती है।
यकीन नहीं होता जाके गूगल सर्च करो, ठीक है, एक गूगल सर्च करो, लिखो माइक्रो सर्विसेज कैसे बनाएं, और वहाँ पर देखो कि सर्च रिजल्ट में क्या टेक्नोलॉजी आ रही है आपके पास। वहीं से आपको एक कंपैरिजन मिल जाएगा, ठीक है, हाँ भाई java के अंदर आप स्केलेबल सिस्टम बना पाते हो। इसी वजह से अगर हम सीएस इंजीनियरिंग के अंदर डिमांड की बात भी करें तो हमारे पास तीन टाइप की हम कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं इसको। एक तो टेक जायंट्स, जो बड़ी बड़ी कंपनी होती हैं, वो जैसे गूगल, अमेजॉन, माइक्रोसॉफ्ट, इनके अंदर हज़ारों में, हज़ारों की तादाद में इंजीनियर्स होते हैं। गूगल के पास तीस हज़ार के करीब एम्प्लॉयज़ हैं, वहीं पे अमेजॉन के पास सत्तर हज़ार, वहीं पे जो आपका टी सी एस है उसमें तो लाखों में इंजीनियर्स उन्होंने हायर करे हुए हैं। वहीं पर कुछ होते हैं यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स। यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स के अंदर आपके हंड्रेड प्लस इंजीनियर्स वो हायर कर रखे होते हैं उन्होंने। टेक जायंट्स जो होते हैं ये मोस्टली काम करेंगे आपके java के अंदर। ये लोगों ने हो सकता है शुरुआत में जब ये ग्रो कर रहे थे तो इन्होंने mern यूज़ कर लिया हो और मे बी रिएक्ट नेटिव के अंदर उन्होंने एप्लीकेशन वगैरह बनाए हों, लेकिन अब ये प्रॉपर नेटिव जाना चाहते हैं। ये अपने बैक एंड को भी शिफ्ट कर रहे होते हैं Java full stack के अंदर कई केसेस के अंदर, ठीक है। तो ये क्योंकि अब स्केलेबल स्केलेबिलिटी की तरफ आगे मूव कर रहे हैं। वहीं पे कुछ अर्ली स्टार्टअप्स होते हैं और ये ज़्यादातर अर्ली स्टार्टअप्स ही होते हैं। आप जितने भी स्टार्टअप्स देखोगे आज के डेट में, most of the startups are early startups जिसके अंदर लेस देन टेन इंजीनियर्स हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो स्टार्टअप्स होते हैं वो पहले तीन साल में नब्बे परसेंट ऑफ द स्टार्टअप्स पहले तीन साल के अंदर फेल कर जाते हैं, ये तथ्य है, वो आगे सर्वाइव ही नहीं कर पाते हैं। लेकिन इसके अंदर फिर जो ये लोग हायर करते हैं वो MERN stack के अंदर तो हायर करते हैं, लेकिन ऐसे लोग हायर करते हैं जो कि पूरा का पूरा सिस्टम बना सकें। कमाल की बात यह कि जो ये टेन लोग हैं ना एक स्टार्टअप के अंदर, इन दस लोगों ने पूरी की पूरी कंपनी को संभाल रखा है। मतलब ये लोग अगर गए तो पूरी कंपनी खत्म है। ये लोगों ने डिपेंडेंसी अपनी बना दी है, ये लोग बड़े तगड़े डेवलपर हैं MERN stack के अंदर, और ये फिर कमाते भी उसी हिसाब से हैं। कंपनी इनको स्टॉक भी उसी हिसाब से देती है, कंपनी इनको पैसा भी उसी हिसाब से देती है, क्योंकि कंपनी अफोर्ड नहीं कर सकती कि लोग चले जाएं, इन्होंने अपनी डिपेंडेंसी क्रिएट कर दी है। इसी वजह से आप इस जगह पर देखोगे MERN stack के अंदर कि एक पे डिफरेंस बहुत ज़्यादा है। कुछ लोग हैं जो कि भीड़ में चल रहे हैं, बड़ी मुश्किल से बीस तीस हज़ार रुपये कमा पाते हैं, और कुछ लोग हैं जो एक कंपनी में चले गए थे स्टार्टिंग में और अब वो कंपनी में दो तीन साल से हैं, उन्होंने डिपेंडेंसी इतनी बना ली है कि वो करोड़ में टच करते हैं। कंपनी उनको पैसा दबा के देती है कि आप मत जाओ, आप हमारे साथ लगे रहो। और फिर वही लोग बताते हैं कि देखो भाई हमने बना रखी चीज़ें, हम ये देखो तीन चार घंटे में ये चीज़ें बना लेते हैं, आप भी आओ बनाओ। क्या फ़ायदा हुआ उस तीन चार घंटे बनाने का, ठीक है। स्केलेबल तो है ही नहीं, चीज़ें फट रही हैं उसके अंदर, टाइटली कपल सिस्टम है, फीचर ए अगर वन के साथ चल रहा है तो फीचर ए बी के साथ चलेगा ही नहीं, वरना कोड में चेंज करते रह जाओगे आप। क्या फ़ायदा, वहाँ पे हायरिंग हो नहीं पा रही है। हायर जो कर रहे होते हैं मोस्टली टेक जायंट्स कर रहे होते हैं। आप गिन के बताओ कितने कितने स्टार्टअप्स हैं जो हायर करते हैं। स्टार्टअप्स ने एक बार अगर हायर कर लिया ना किसी को तो वो नहीं चाहते कि वो जल्दी से उसको हटाएं, और इतनी जल्दी वो हायर भी नहीं कर रहे होते उनको, जब तक वो नेक्स्ट राउंड ऑफ फंडिंग नहीं मिलती तब तक हायर भी नहीं कर रहे होते, कई बार वो तब भी हायर नहीं करते हैं। वहीं पे जो टेक जायंट्स जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं जैसे ओरेकल हो गया, या फिर जो बिग टेक कंपनीज हैं, जो फैंग वाली कंपनीज हैं, या फिर आपके पास इन्फोसिस, टीसीएस, विप्रो, ये जो कंपनीज हैं ये बहुत सारे लोगों को हायर कर रही होती है। इसी वजह से आप देखोगे मार्केट में जो एक्चुअली में जो जॉब्स निकल के आती हैं वो Java full stack के अराउंड निकल के आ रही होती हैं, और यहाँ पे अर्ली स्टार्टअप्स के अंदर कम है। समझ में आ रहा होगा कि क्यों कम है।
इसी के साथ ही अगेन सप्लाई ऑफ डेवलपर्स बहुत ज़्यादा है। 2019 के बाद से तो कमाल ही हुआ है। 2019 के या फिर 2020 के बाद जो भी बैच निकल के आ रहे हैं, आप देखोगे सब में एक अगला बंदा होगा जिसको MERN stack आती है, हर दूसरे बंदे को MERN stack आती है। क्यों? सबसे सिंपल सा आंसर इसका है कि आसान है करना, जावा को सीखने की भी जरूरत नहीं पड़ती। आप आओ उसके अंदर तुरंत अपना क्रड एप्लीकेशन बनाओ, तुरंत उसके अंदर फ्रंट एंड बनाओ और साथ में दिखता है कुछ, ठीक है, फ्रंट एंड दिखता है। वहीं पर जो फुल स्टैक या फिर बैक एंड डेवलपमेंट होती है, जो कोर बैक एंड डेवलपमेंट होती है java के अंदर, वो बैक एंड में होती है, तो उसमें एक्चुअली कुछ दिखता नहीं है, तो उतना बढ़िया जो फ्रेशर्स होते हैं उनको लगता नहीं है कि यार कुछ बन भी पा रहा है, ठीक है, क्योंकि जो दिखता है ना फ्रेशर्स को उसमें वो ज़्यादा खुश होते हैं। वो जो रंगोली बन रही होती है H T M L C S S के अंदर, उसको देख के ज़्यादा खुश होते हैं, और ये एक रियलिटी है। बट उस रंगोली से जॉब नहीं लगती यार, ठीक है, ये भी एक सच्चाई है। तो बहुत ज़्यादा लोगों ने उसको पसंद किया और इस वजह से एक प्रॉब्लम ये भी क्रिएट हो गई है कि जो बढ़िया डेवलपर है, जिस बंदे को एक्चुअली में नॉलेज है, जो अच्छे लेवल के सिस्टम बना सकता है, मतलब जो इस अर्ली स्टार्टअप के अंदर जाके पूरा पूरा नया स्टार्टअप भी बना सकता है, वो भी खो गया है भीड़ में कहीं, वो भी अपनी क्रेडिबिलिटी नहीं दे पा रहा है। उसके पास भी वही प्रोजेक्ट है जो बाकी सौ लोगों के पास प्रोजेक्ट्स हैं और वही टेक स्टैक वो फॉलो कर रहा है, और कंपनी अगर हायर करती भी है उसको तो वही चालीस पचास हज़ार की नौकरी दे रही होती है। तो दैट इज द सिनेरियो. वहीं पर अगर हम बात करें लर्निंग कर्व की, तो java के अंदर लर्निंग कर्व थोड़ा है, आप थोड़ा ज़्यादा उसमें टाइम लगता है लोगों को सीखने में, ठीक है, हर कोई नहीं सीख पाता है, उसमें ऊप्स भी होता है, थोड़ा और एक कंसेप्ट होता है। तो सबसे बड़ी हर्डल यही आती है। अगर कोई चीज़ आसान है, सबके सब लोग उसको कर रहे हैं, फिर वहाँ पे वो एक ऐसा बबल क्रिएट हो जाता है जहाँ पे जिस बंदे को आती है उसको भी जॉब नहीं मिल पाती है। यहाँ इसको सीखना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन इसी वजह से लोग हार मान लेते हैं। सीख सकते हो आप, इतना भी मुश्किल नहीं है, लोग करते हैं java और बहुत सारे लोग करते हैं java. मेरी पहली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो मेरी थी वो java थी, तब से मैं java कर रहा हूँ, दस साल हो गए मेरे को java करते हुए, आज भी java करता हूँ। वो java नहीं रही जो पहले थी, ठीक है, java फाइव एकदम अलग थी, java ट्वेंटी टू जो अब आ चुकी है, इतने वर्जन निकल चुके हैं। आज की डेट में जो java है वो बहुत ज़्यादा एक लीन और मॉडर्न java बन चुकी है, जिसके अंदर कोड बहुत स्लीक लगता है देखने में, बहुत ज़्यादा कोड नहीं करते लोग, बोलते हैं बहुत ज़्यादा कोड करना पड़ता है java में जब डेवलपमेंट होती है। देखा आपने रिसेंटली अभी springboot वगैरह या फिर कुछ नई टेक्नोलॉजी जो आ रखी है वो खोल के देखी, ऐसी टेक्नोलॉजी आ चुकी है जिसके अंदर स्केलेबल जब कोड बनता है ना, तो आपको एक लाइन का कोड नहीं लिखना पड़ता और चीज़ें अपने आप, आपको जो प्रोडक्शन रेडी चीज़ें वो अपने आप मिल रही हैं आपको, और कंपनीज उन्हीं को यूज़ करती हैं और कंपनीज उन्हीं लोगों को हायर कर रही होती हैं। इसी वजह से आपको मैट्रिक्स चाहिए, हेल्थ चेक चाहिए, कुछ नहीं करना, आ जाएगा इसके अंदर। आपको सिक्योरिटी चाहिए, ऑथेंटिकेशन ऑथराइजेशन चाहिए, कुछ नहीं करना, मिल जाएगा आपको इसके अंदर बना बनाया, ठीक है। आपको इसके अंदर क्वेरी करनी है डेटाबेस की, कुछ नहीं करना, मिल जाएगा आपको इसके अंदर बना बनाया। आपको पेजनेटेड डेटा मंगाना है, अब पेजनेटेड डेटा मंगाने के लिए MERN stack के अंदर खुद कोड करो, यहाँ पे ऑलरेडी लाइब्रेरीज बन रखी है इतनी बढ़िया बढ़िया जो कि आप यूज़ कर सकते हो। तो तगड़ा हो चुका है इस टाइम पे और ऐसा चीज़ हो चुका है जो कि कुछ कम लोग कर रहे हैं और बढ़िया उसमें कमा भी रहे हैं, ठीक है। तो लर्निंग कर्व ऑब्वियसली इसके अंदर ज़्यादा है। अर्निंग पोटेंशियल की बात करते हैं तो जैसे मैंने बताया पे गैप बहुत ज़्यादा है इसके अंदर। कुछ बहुत कम लोग हैं जो कि करोड़ में कमा रहे हैं बहुत जल्दी, दो तीन साल के अंदर ही, और वहीं पे कुछ ऐसे लोग हैं जो कि बीस तीस हज़ार रुपये कमा रहे हैं जब फ्रेशर हैं। तो कुछ फ्रेशर आपको दिखेंगे जो कि बहुत तगड़ा कमा रहे हैं, कुछ फ्रेशर क्योंकि उनका कई बार तुक्का लग जाता है, कहीं पे वो रिमोट जॉब लग गया, फिर कहीं कुछ भी लग गया और अब वो दो तीन साल से उस कंपनी में काम कर रहे हैं, मे बी माइंडेड भी थे, लेकिन अब दिक्कत यह है कि कंपनी उनको निकाल नहीं सकती, डिपेंडेंसी क्रिएट हो चुकी है। वहीं पर जो mern, जो आपका फुल स्टैक होता है, Java full stack, उसके अंदर आप इंजीनियर बनते हो। शुरुआत में आपकी java डेवलपर अगर आप बनते हो कंपनी के अंदर तो छः आठ लाख से आपकी स्टार्टिंग हो रही होती है, और फिर आप इसके अंदर दो तीन साल में सीनियर इंजीनियर बनते हो, तीन फिर चार पाँच साल में एक और बड़े सीनियर इंजीनियर बनते हो, फिर सात आठ साल में जाके आप वो करोड़ के फिगर्स टच कर रहे होते हो। और काफ़ी लोग हैं जो आज की डेट में जो सीनियर इंजीनियर्स हैं जो java में काम कर रहे हैं बिग टेक जायंट्स के अंदर, वो करोड़ में कमा रहे हैं। तो वो अपना एक नेचुरल टाइम लेते हैं, ठीक है, जो नेचुरल कोर्स ऑफ एक्शन होता है उसके थ्रू जाते हैं, और काफ़ी सारे लोग उस वजह से उसके अंदर कमा भी रहे होते हैं। अब ये चीज़ मैं बता रहा हूँ ना, काफ़ी लोग हेट करेंगे मेरे को, ठीक है, जो java के अंदर ऑलरेडी है, बोलेंगे कि भैया java के अंदर क्यों आप भीड़ को लेकर आ रहे हो। बट बात ये नहीं है, बात यह है कि जो बंदा बढ़िया है वो इसको कर पाएगा आराम से, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर डिजाइन प्रिंसिपल्स फॉलो हो रहे हैं, हर कोई नहीं कर पाता है। इसके अंदर एक्चुअली में माइंड लग रहा होता है, दिमाग लग रहा होता है, सारे लोग नहीं कर पाते हैं, इवन सब लोग पढ़ा भी नहीं पाते इस चक्कर में, ठीक है, सबके सब लोग नहीं पढ़ा पाते हैं। जो कंपनी में जिसने काम किया है एक्चुअली में बिग टेक कंपनी के अंदर, वही उसी को पता है कि कैसे कोई सिस्टम बनता है। अब जिसने आज तक काम ही नहीं किया किसी बिग टेक कंपनी के अंदर, ठीक है, उसने देखा ही नहीं कि कैसे पूरा पूरा सिस्टम काम कर रहा है, वो कैसे ही आपको कुछ चीज़ समझा सकता है उसके अंदर। ये भी एक क्रेडिबिलिटी में भी क्वेश्चन वहाँ पर खड़ा हो जाता है आपकी, ठीक है। उसके साथ ही जरा इकोसिस्टम की बात कर लेते हैं। कुछ लोग बोलते हैं भैया जावास्क्रिप्ट के अंदर बड़ा तगड़ा इकोसिस्टम मिलता है, जावास्क्रिप्ट के अंदर आप बैकएंड भी कर लेते हो, रिएक्ट भी कर लेते हो, तो इसीलिए एक बढ़िया इकोसिस्टम इसके अंदर मिलता है। मैं बोलता हूँ भाई इकोसिस्टम की बात है ना अगर, तो java के अंदर इतना तगड़ा, इतना वास्ट इकोसिस्टम है जो एक्चुअली में कंपनीज यूज़ कर रही होती हैं, लेकिन एज अ फ्रेशर आपको पता ही नहीं गया कभी, ठीक है, आपने पढ़ा ही नहीं कभी, या फिर आपने कभी रिसर्च भी नहीं की उस बारे में, और सीधा आप जाके देखते हो कंपनी के अंदर जब वो यूजर होता है, कंपनी जब आपको ट्रेनिंग दे रही होती है, तब आप वो चीज़ पढ़ना स्टार्ट करते हो। तो java का इकोसिस्टम भी बहुत वास्ट है यार, आपके पास ये फ्रेमवर्क्स होते हैं इतने सारे, ठीक है, सिर्फ springboot नहीं है, वर्ड डॉट एक्स है आपके पास, वेब फ्लक्स है रिएक्टिव coding करने के लिए, आपके पास आर एक्स डॉट java है, आपका स्प्रिंग फ्रेमवर्क है, आपके पास डैगर है, हाइबरनेट है, तो ये सब के सब डिफरेंट डिफरेंट फ्रेमवर्क्स हैं आपके। ये दोनों यूज़ होते हैं डिपेंडेंसी इंजेक्शन के लिए, डेटाबेस मैनेजमेंट के लिए भी आप यूज़ करते हो स्प्रिंग डेटा को, टेस्टिंग के लिए आपके पास बढ़िया मल्टीपल चीज़ें हैं, आपके पास बिल्ड करने हैं उसके लिए अलग टूल हैं, आपके पास लॉगिंग करने अलग टूल हैं, आपके पास मैसेजेस हैंडल करने हैं उसके लिए अलग टूल हैं। तो ये सारे टूल्स बड़ी बिग टेक कंपनीज एक्चुअली में यूज़ करती हैं ऑन अ डेली बेसिस, और जिन लोगों की इसकी नॉलेज है वो एक्चुअली में करोड़ के फिगर्स को टच कर रहे होते हैं। और मैं यहाँ पर ऐसी हवा में नहीं कह रहा, मैं ये इसलिए नहीं कह रहा कि भैया आप तो अपना java कोर्स लेके आने वाले हो तो इसी वजह से आप अपने springboot कोर्स की पढ़ाई कर रहे हो। नहीं यार, आप जाके इस वीडियो को वेट करा लो, जो एक्चुअली में जो सीनियर इंजीनियर्स काम करते हैं, आपके फ्रेंड्स होंगे या फिर आपके कनेक्शंस में लोग होंगे, पूछो कि क्या गलत बात हुई है इसके अंदर, और जो लोग बात से एग्री करते हैं वो जाके अभी कमेंट में लिखें भी कि क्या दिखा है आपको मार्केट के अंदर, क्या रियलिटी दिखती है आपको मार्केट के अंदर जब इन दोनों टेक्नोलॉजीज की बात हो रही होती है। और मुझे ये चीज़ें पढ़ानी है, मैं चाहता हूं कि जो एक्चुअली में डिजर्व करता है बंदा वो एक भेड़ चाल में आके फंस ना जाए, ठीक है, वो एक पिट होल में ना चला जाए जहां से वो बाहर भी नहीं निकल पा रहा है। एंड फॉर दैट हमारा ये कोर्स है कि java रेवोल्यूशन को लेके आ रहे हैं दोबारा से, ठीक है, मार्केट के अंदर। java बहुत कम लोग करते हैं, java डेवलपमेंट बहुत कम लोग करते हैं, तो अगर आप करते हो तो आपकी एक बहुत बढ़िया यहाँ पे डिमांड होने वाली है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एक्चुअली में सप्लाई बहुत कम है java के अंदर डेवलपर्स की। कम लोग पढ़ाते हैं, कम लोग पढ़ते हैं, आपको रिसोर्सेज कम मिलेंगे देखने को, आपको ट्यूटोरियल्स कम मिलेंगे देखने को, ज़्यादा लोग नहीं मिलेंगे करते हुए, लेकिन मार्केट में जाओगे तो उतनी ही उसके अंदर सप्लाई भी है, डिमांड भी है एक्चुअली, ठीक है। तो हमारा ये एक springboot का कोर्स है जो कि आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। This is the Java Spring Boot zero to one, जिसके अंदर बेसिक से लेके एडवांस चीज़ें जैसे कि micro services, Kafka, scalable system कैसे बनते हैं, पूरा सिखाया जाएगा आपको चार महीने के अंदर। बहुत बढ़िया कोर्स है। कुछ लोग बोल सकते हैं भैया महंगा कोर्स है, भाई एक्चुअली में जाके करिकुलम को देखो आप क्या पढ़ाया गया इसके अंदर। कुछ लोग कर ले रहे हैं, ठीक है, आराम से वो आ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, वो उनकी हो सकता है जॉब भी लग जाएगी, और कुछ लोग बस महंगा महंगा करेंगे, उसके बाद वो अगले साल भी वही, ठीक है। तो अर्ली मूवर्स एडवांटेज अगर लेना है तो रियलिटी बता रहा हूँ, पूरे मार्केट में इससे बढ़िया कोर्स नहीं मिलेगा। हमारे कोर्स में जो एक्चुअली इनरोल कर रहे हैं, इतना तगड़ा रिस्पॉन्स मैंने अभी तक देखा नहीं अपने किसी भी कोर्स का। तो व्हाट टू डू, अगर फाइनली आप मेरे से बोलोगे भैया फाइनली बताओ क्या करें, तो भैया देखो MERN stack कर लो, बढ़िया टेक्नोलॉजी। अगर आपको अपना खुद का टेक स्टार्टअप बनाना है, अगर आपके मन में कि मुझे अभी के अभी एक टेक स्टार्टअप खड़ा करना है, तो आप आओ अपने एक दोस्त को पकड़ो, दो दोस्त मिलकर बढ़िया एक, एक बंदा फ्रंट एंड कर लो, एक बंदा बैक एंड कर लो, अभी के अभी आप एक बढ़िया टेक स्टार्टअप बना सकते हो और आप उसके अंदर स्केल कर सकते हो, ठीक है। तब करना है MERN stack. अगर लेकिन जॉब पानी है, जो ज़्यादातर लोगों को पानी होती है, तो उसके लिए अगर आप देखोगे मार्केट में तो एक्चुअली में java fullstack के अंदर आपको जॉब मिल रही है, ठीक है। तो ये मेरा एनालिसिस था, काफ़ी चीज़ों की हमने बात करी इसके अंदर, आपको पूरा गाइड करना था कि java के अंदर एक्चुअली में फ्यूचर है, लेकिन लोगों को दिखता है कि हमारा खुद का mern का कोर्स है, हमें वो mern का कोर्स सेल कर रहे हैं, तो हम और चीज़ किसी चीज़ के बारे में बताएंगे ही नहीं और बाकी चीज़ों की बुराई और कर देंगे। ये, ये मोटिव नहीं रहना चाहिए, ठीक है। एक्चुअली में मार्केट में जो चल रहा है उसके बारे में बताना चाहिए अपने फॉलोअर्स को आपको, सो that सभी का भला हो, ना कि आपका अकेले का भला हो रहा हो, बाकी सब लोग एक पिटफॉल में जाए जा रहे हैं, रैबिट होल में जाए जा रहे हैं और वहाँ से वो निकलना मुश्किल हो जा रहा है लोगों का। तो यही एक उद्देश्य था इस वीडियो को बनाने का। वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक कर देना, बताना क्या चीज़ बढ़िया लगी, और मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। चलते हैं, बाय बाय।